अब थोड़ी बात मोदी की स्ट्रैटेजी की। आसान जीत वाली, कड़े मुकाबले वाली और बेहद मुश्किल टक्कर वाली सीटों को पहचान कर मोदी ने हर तरह की सीट के लिए अलग और विशेष तैयारी की। बीजेपी की मौजूदगी देश के ज्यादा से ज्यादा राज्यों में नजर आए, इसके लिए अब कड़ी मेहनत उन्होंने की है। और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, इस रिपोर्ट में हम आपको दिखाते हैं।
चुनावी जंग में नरेंद्र मोदी किसी जनरल की तैयारी से उतरे हैं, पूरा होमवर्क करके, हर एक चुनौती के लिए पूरी तैयारी के साथ। कोई भी कोशिश अनमनी नहीं, बल्कि खूब सोच समझकर। यह सच है कि उत्तर पूर्वी राज्यों, पश्चिम बंगाल, केरल, तमिलनाडु जैसे राज्यों में बीजेपी की मौजूदगी लगभग सिफर रही है और उड़ीसा, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों में पार्टी की जो उम्मीदें जगी थीं वो गलत रणनीति और स्थानीय नेताओं की गलतियों से बुझ सी गई थी। लेकिन नरेंद्र मोदी से पहले कभी बीजेपी ने इन चुनौतियों में मौकों की तलाश नहीं की, बल्कि इन राज्यों में पार्टी की खराब स्थिति को अपनी नियति जैसा ही समझा। उत्तर पूर्वी और दक्षिण के राज्यों में इन चुनावों के पहले बीजेपी चुनाव प्रचार की बस खाना पूर्ति ही करती थी। जिन जगहों के लिए बीजेपी की पहले सतही तैयारी दिखती थी, उन जगहों के लिए मोदी ने पूरी ताकत झोंक दी। जिन इलाकों में बीजेपी विरोधियों को वॉक ओवर दे देती थी, वहां मोदी ने ताबड़तोड़ रैलियां की, लोकल कनेक्ट पर जोर दिया और जनता की रग पकड़ने की पूरी कोशिश की। उड़ीसा, उत्तर पूर्व, पश्चिम बंगाल, दक्षिण के राज्य, हर कोना हर चप्पा खंगाल डाला गया। इधर अस्सी सीटों वाले उत्तर प्रदेश के लिए भी टेलर मेड स्ट्रेटजी तैयार की गई। अपने सबसे भरोसेमंद सिपह सालार अमित शाह को सूबे की कमान सौंपी गई। भोजपुरी भाषी पूर्वांचल के इलाके को काबू में लाने के लिए खुद को वाराणसी से मैदान में उतारा और रैलियों के तो अंबार ही लगा दिए। और ये सब किया गया बस एक ही मंत्र बनाकर, जहां मौजूद हैं वहां मजबूत हों और जहां नदारद हैं वहां गिनती शुरू हो। और अहम ये कि बीजेपी ने यह सब किया एक के दम पर। समय के लिए dinesh Gautam. अजय साहब, अब इसमें आप कहीं पे भी देखें, आप ये कह सकते हैं कि कुछ एक बातें हैं, कुछ एक इश्यूज हैं जो पूरे पूरे हिंदुस्तान को अपील कर रहे हैं। ये भी कह सकते हैं कि स्ट्रेटजी इसीलिए काम आ रही है क्योंकि हर एक जगह पर उनके पास कुछ एक कॉमन चीजें ऐसी हैं जो हर जगह को जोड़ती हुई वो एड्रेस कर सकते हैं। लेकिन ये भीड़ और इन तमाम जगहों पर जहां एक दो रैलियां नहीं होती थी वहां पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह रैलियां, कुछ कहती हैं।
देखिए, कोई भी स्ट्रेटजी लाख अच्छी हो, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वो स्ट्रेटजी अगर वो आदमी ने नेशन का मूड अपने साथ नहीं लिया हो, कैप्चर ना किया हो, तो सिर्फ मास्टर स्ट्रेटजी और अखबार और टीवी ये उसको सपोर्ट नहीं कर सकते। लिहाजा ये जाहिर है कि उस आदमी ने एक नेशनल मूड को भी वो किया है। दूसरी चीज है कि बीजेपी के अंडरस्टैंडिंग में हमें दिक्कत क्या होती है कि बीजेपी को जब हम सोचते हैं तो ये मान के चलते हैं कि कोई अर्बन वो है, ट्रेंड है, ये अपर कास्ट की पार्टी है, ट्रेडर्स की पार्टी है। रियलिटी इससे बिल्कुल अलग है। बीजेपी बहुत स्प्रेड कर चुका है, रूरल एरियाज में है। तो आप जब गांव की बात करते हैं तो आपको ये लगता है कि गांव में वो नहीं है। अगर गांव में नहीं है तो वो इतने स्टेट्स में कैसे है? तो
ये देखिए अजय साहब, ये हम दिखा रहे हैं, ये इन ग्राफिक्स में आपको नजर आएगा कि कैसे एक के दम के बूते, एक की मेहनत के बूते ये मुमकिन हो रहा है। आप देखें, असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश जैसी जगहों पर पांच तीन दो रैलियां उन्होंने की हैं। उड़ीसा में तो नौ रैलियों को उन्होंने संबोधित किया है। और इसके पहले आप देख रहे थे कर्नाटक में, जहां स्टेट इलेक्शंस ने जाहिर है भारतीय जनता पार्टी को मुस्कुराने की वजह नहीं दी, वहां सोलह रैलियां उन्होंने की हैं। सोलह रैलियां वहां, केरल में छह, तमिलनाडु में तीन और आंध्र प्रदेश में दो रैलियां अभी तक वो कर चुके हैं। और ये दिखाता है कि वो कम से कम इस मामले में कसर नहीं रहने देना चाहते। पहले तो बड़ा करसरी होता था इन जगहों पर अप्रोच बीजेपी का।
नहीं, रैलीज मान लीजिए हम एक, एक और अगर आप देखें तो रैलीज आडवाणी ने इनसे ज्यादा की थी दो हज़ार नौ में, और आडवाणी हर जगह गए भी हैं, चार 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 क्या शायद छह सात रथ यात्रा उन्होंने की है, तो आडवाणी ज्यादा जाते थे। लेकिन दो हज़ार नौ के इलेक्शन में मैंने अपने आंख से देखा है कि आडवाणी जब बोलते थे तो पीछे से भीड़ छटती थी, यानी भीड़ हटने लगती थी, भीड़ लाई जाती थी, और ये इलेक्शन से पहले भीड़ हटने लगी थी। इनके केस में ऐसा नहीं हो रहा है। हमारा बार बार कहना है कि बीजेपी की अंडरस्टैंडिंग में जो फ्लॉ होता है हम लोग का, वो ये होता है कि बीजेपी को हम अर्बन सेंट्रिक मान लेते हैं और रूरल को ऐसा मानते हैं कि जैसे रूरल का जो वो है वो कुछ अलग है। ये रियलिटी नहीं है। बीजेपी काफी हद तक वहां जा चुकी है और आप देखिए तो ओबीसीज में बीजेपी का अच्छा एक वो है, इंपैक्ट है।
इस पे दिनेश जी मैं थोड़ा कुछ ऐड कर दूं। बीजेपी एक्चुअली में शुरुआत से और जब इन्होंने सरकार भी बनाई, one issue one state party और one segment of people party हुआ करती थी। एक अपर मिडिल क्लास, पढ़ा लिखा तबका, बिजनेस क्लास, मैक्सिमम सीटें जिसकी यूपी से आई। आपको ये हमें नहीं बोलना चाहिए कि निन्यानवे से दो हज़ार की जो इनकी सरकार थी वो अलायंस के दम पे थी और इन, इनका अपना इंडिविजुअल फुटप्रिंट बहुत ज्यादा नहीं था।
जी
तो इन्होंने जब दो हज़ार चार में इनको जब झटका लगा तो ये एक पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी हुई कि इसको वन इशू पार्टी से कहीं डाइवर्ट करना होगा, तभी लोग जुड़ेंगे और नए रीजन में इनकी अपील होगी।
जी, लेकिन ये तो एक तो इशू की बात होगी।
नहीं नहीं नहीं, ये एकदम गलत है। तेईस पार्टी एनडीए के रिजीम में थी, तेईस पार्टी थी, और ये वन इशू पार्टी वाला जो ये कह रही है, ये बानवे के बाद वो निकल गए थे वन इशू पार्टी से।
No, no, till two thousand four they were just a one issue party.
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, अरे क्या बात कर रही है, दो हज़ार चार में तेईस पार्टीज का अलायंस था।
Ram मंदिर करा उनके पास कुछ नहीं था बात करने को।
जी, उस अलायंस
अलायंस था इनका
आप कैसे कह सकते हैं?
के साथ चुनाव में वो गए
अटल बिहारी
I'm saying, that is
थे।
Vajpayee दो हज़ार चार नहीं
what I'm saying. In ninety-nine, they joined, they were joined by twenty-three parties to form that government.
नहीं नहीं form the government it was
It was not B J P.
और उनकी acceptance बढ़ती चली गई थी।
not at all one party. यही हम कह रहे हैं, बीजेपी की फ्लॉड अंडरस्टैंडिंग।
लेकिन लेकिन अभी हम यहाँ जो आप कह रहे हैं कि एक परसेप्शन जो बीजेपी का बन गया है कि अपर मिडिल क्लास और ट्रेडर्स की पार्टी, लेकिन गांव में ये परसेप्शन है, इससे अलग गांव में उसका,
ये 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 सत्तर और अस्सी के दशक में सही था, हम ये नहीं कह रहे, हम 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 कह रहे हैं कि नहीं, नाइनटी नाइनटी टू के
लेकिन लेकिन आप सही नहीं हैं।
नहीं, इसको मैं एक चीज
बाद ये
इस
और ऐड करूं
रूरल,
पर इस, इस पर हम इस, जी, इस पर हम हाँ बिल्कुल जरूरी है कि इस पर हम बद्री की राय लें, क्योंकि जी
अलका कि जो अजय कह रहे हैं ना कि इनका बढ़ा है बेस, हाँ मैं बेस बढ़ा है, गांव में भी ये पहुंचे हैं, इसमें कहीं दो राय नहीं है। हो सकता है उन इलाकों से उनकी सीटें उतनी नहीं आती हों, लेकिन अगर उनका वोट परसेंटेज आप देखिए तो निरंतर उसमें
जी बद्री आप सारी ये बातें सुन रहे हैं, हम चाहते हैं कि सीधे आप इस पे कमेंट करें।
नहीं नहीं सिक्सटी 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 सेवन में सिक्सटी सेवन में फोर स्टेट्स में ये आ
जी
देखिए, मेरा मेरा मेरा
चुके।
जी।
मैं मैं ये मेरा कहने का मतलब ये ये कहीं नहीं है कि वो गांव में नहीं पहुंचे हैं। गांव में वो आडवाणी के समय ही पहुंच गए थे, रथ यात्रा, राम रथ यात्रा के साथ वो गांव में पहुंच गए थे। लेकिन मैं कह रहा हूं कि ये जो मोदी का पहुंचना है वो आडवाणी के पहुंचने से फर्क है। मोदी ऊपर से पहुंचे हैं, मीडिया इमेज से पहुंचे हैं, अखबार इमेज से पहुंचे हैं। और आप जैसे ही बात शुरू करिए, आज ही हम लोग प्रतापगढ़ में बातें कर रहे थे, आर एस एस का कैडर का कैडर शराब पिए हुए था, आपको आश्चर्य होगा। और वो पहले कह रहा था कि मोदी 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 और सब कुछ मोदी, उसके बाद वो जाति पर आ गया और कहने लगा साहब यहां से राजकुमारी रत्ना सिंह ही जीतेगी, ठाकुर था वो। तो जैसे ही आप इंगेज करिए वैसे ही जाति शुरू हो जाती है और पोस्ट दिखाई पड़ने लगते हैं। तो ये हमारा गांवों का।